सबको नमस्कार करोना से निपटने के लिए दिल्ली में हम लोगों ने लॉकडाउन लगाया है लॉकडाउन लगाने ज़रूरी था ताकि करोना के केसेज में कमी आ सके चेन तूप सके लेकिन हम सब लोग जानते हैं कि लॉकडाउन खास कर गरीब लोगों के लिए बहुत बड़ा आर्थिक संकट पैदा कर देता है खास कर उन लोगों के लिए जो दिहाडी करके रोज कमाते हैं रोज खाते हैं ऐसे लोगों के लिए तो अपना घर चलाना मुश्किल हो जाता है। पिछले हफ़ते हम लोगों ने खासकर मजदूरों के लिए ऐलान किया था कि हर मजदूर के एकाउंट में 5-5 हजार रुपे हम लोगों ने डालने का ऐलान किया था। उनके अकाउंट में 55,000 उपे जावी चुके हैं, जो लोग बिमार होते हैं, जिनके RT-PCR की रिपोर्ट पॉजिटिव आ रही है, उनको भी अलग से मदद करने के हम लोगों ने अलान किया था, उन मजदूरों के लिए, आज हम दो निरने हम लोगों ने लिये हैं, एक तो ये कि जितने दिल्ली में राशन काड़ धारक हैं, लगबग 72 लाख राशन काड़ धारक हैं, इन 72 लाख लोगों को अगले दो महीने के लिए मुफ्ट में राशन दिया जाएगा, इसका मतलब आप ये मत निकालिएगा कि लोगडाउन दो महीने चलेगा, भगवान ना करे, ज जल्दी केसिस कम होना चालू हो और जल्दी लॉगडाउन खतम हो, लेकिन जो आर्थिक तंगी से गरीब आदमी जूज रहा है, उसको मदद करने के लिए, अगले दो महीने के लिए, सरकार में निरने लिया है कि अगले दो महीने के लिए, सब को राशन मुफ्ट दिया जा चलाते थे, टैक्सी चलाया करते थे, शाम को थोड़े पैसे घर ले जाते थे और उसे से इनका घर चला करता था, इन लोगों के घर में कोई बहुत ज़्यादा सेविंग्स भी नहीं होती, गरीब लोग होते हैं, पिछले कुछ हफतों से दिल्ली के अंदर लॉकडाउन है जिसके वज़े से इन लोगों की रोजी रोटी बिल्कुल खतम हो गई है, बिल्कुल बंद हो गई है, तो जैसे पिछली साल हम लोगों ने किया था, पिछली साल भी जब लॉकडाउन लगा था, तो दिल्ली के सभी आटो चालकों को और टैक्सी चालकों को दिल्ली सरकार म पांच पांच हजार उपे से देके मदद की थी आज भी हम ये निर्ने लिया आए कि हम the प्रखर सभी ऑउटो चालोको और टैक्सी चालोकों को 55 रुपे देकर मदद करेगी ताकि उन लोगों को इस आर्थिक तंगी डौर में थोड़ी से मदद मिल सके, मैं ये तो नहीं कहूँगा कि उनके सारी जो जितने देली वो कमाते थे वो उससे मदद होगी, लेकिन मैं उमीद करता हूँ कि इस आर्थिक तंगी के दोर में उनको मदद मिलेगी, तो लगबग पिछली बार भी हम लोगों ने एक लाख चपन हजार ऐसे ड्राइवर्स की मदद की थी, उन सब की मदद इस बार भी दिली सरकार करेगी, ये बहुत ही कठिन दोर है जिससे हम सब लोग गुजर रहे हैं, और खासतोर से ये जो सेकंड वेव आई है, ये सेकंड वेव तो बहुत बहुत जादा खतरनाक है, हम सब लोग देख रहे हैं कि चारो तरफ कितना दुख है, चारो तरफ लोग कितने परिशान हैं, चारो तरफ लोग कितने बिमार हैं, मेरी सब लोगों से हाथ जोड के विंती है, ये समय हमें एक दूसरे की मदद करने का है, ये समय एक अच्छा इंसान बनने का है, सब लोग, चाहे वो किसी भी पार्टी के हों, चाहे इस पार्टी के हों, चाहे बीजेपी के हों, चाहे कॉंग्रिस के हों, चाहे आम अदमी पा हमारी तो किसी को नहीं डिखती, चाहे अमीर हो, चाहे गरीब हो, सब एक दूसरे की मदद करें, अगर कोई बिमार है, उसको अस्पताल में एडमिट कराने की मदद कर सकते हैं, अगर कोई किसी को बेड नहीं मिल रहा है, उसको बेड दिलवाने में ढूंडने में उसकी मदद कर सकते हैं, अगर किसी को कई वर केवल सूचना मिल जाने से काफी मदद मिल जाती है, किसी को अक्सीजन दिल्वाने में मदद कर सकते हैं, किसके घर में सब बिमार हो गए, उनको खाना खिलाने में मदद कर सकते हैं, उनके धर पे खाना पहुंचाने में मदद कर सकते हैं, इस की मदद कीजिए बहुत पुनने लगेगा और तभी देश की तर्क्य होगी और अगर हम सब मिलके इस से लड़ेंगे तो मुझे पूरी उमीद है कि बहुत जल्द हम करोना से जीत पा लेंगे नमस्कार